कंप्यूटर के प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में हमें अरिथमेटिकल एंड लॉजिकल टास्क को करना पड़ता है और अरिथमेटिकल और लॉजिकल टास्क को करने के लिए हमें कुछ स्पेशल सिंबल्स का रिक्वायरमेंट होता है और उन स्पेशल सिंबल्स को हम आज के इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। और उन सिंबल्स को हम बेसिकली कहते हैं operators. और हमारा ये जो चैप्टर, नया एक चैप्टर हम स्टार्ट करने वाले हैं आज, उसका टॉपिक ही है operators in java. जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो, बहुत सारे हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट सिंबल्स हैं। हम इस तरह के कई सिंबल्स के साथ डील करने वाले हैं आज के इस चैप्टर में। तो देखें, सपोज कर लें कि हमारे पास एक मैथमेटिकल एक्सप्रेशन या मैथमेटिकल इक्वेशन लिखा हुआ है। एक मैथमेटिकल एक्सप्रेशन कहना ज़्यादा सही होगा कि p is equal to a into a plus two into a into b। ये एक मैथमेटिकल एक्सप्रेशन दिया हुआ है और मुझे इसे परफॉर्म करना है। तो अगर मैं इस मैथमेटिकल ऑपरेशंस को देखूं तो इसमें मुझे बहुत सारे नए नए चीज़ें दिख रही है। जैसे हम कहना चाहेंगे ये स्टार मार्क है, ये प्लस है, ए, फिर पी टू। तो ये सारे चीज़ों के साथ हम पहले इंट्रोडक्शन करते हैं कि इन्हें क्या कहते हैं हम। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जितने भी हमारे पास सिंबल्स दिख रहे हैं उन्हें हम क्या कहते हैं। तो उन सिंबल्स को हम कहते हैं operators. तो आज जो हम लोग टॉपिक स्टार्ट किए हैं या फिर आने वाले जो हम लोग वीडियो में बातें करेंगे तो इसी operators के बारे में ही बात करेंगे। और बाकी जो लेटर्स लिखे हुए हैं जैसे कि ए, बी, पी, इन्हें हम कहते हैं Operand. तो operators कहते हैं उन सिंबल्स को और Operand कहते हैं इन लेटर्स को। और बीच में एक देखें इक्वल का साइन दिया हुआ है, इसके बारे में हम पहले भी डिस्कशन किए हैं। इसे इसे हम कहते हैं असाइनमेंट ऑपरेटर। इसे हम कहते हैं असाइनमेंट ऑपरेटर, क्योंकि इस ऑपरेटर का इस्तेमाल करके हम किसी भी वेरिएबल के अंदर कोई वैल्यू को असाइन करते हैं। इसके बारे में हमने लास्ट क्लासेस के वीडियोस में डिस्कशन किया था। असाइनमेंट एंड इनिशियलाइजेशन नाम का जो हमारा वीडियो है उसके बाद उसमें हमने इस टॉपिक के बारे में डिस्कशन किया था कि असाइनमेंट ऑपरेटर क्या होता है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, आप उस लिंक से उस वीडियो को एक्सेस करके देख सकते हैं। तो खैर, हम अगर बात करते हैं ऑपरेटर के डेफिनेशन का कि ये एक्चुअल में क्या होता है, तो देखें An operator is basically a symbol which performs arithmetical or logical operation to give meaningful result. तो एक ऑपरेटर बेसिकली क्या होता है कि एक सिंबल है, देख पा रहे हैं कि ये सब एक सिंबल ही तो है जो हम लोग यूज करते हैं किसी अरिथमेटिकल और लॉजिकल ऑपरेशंस को करने के लिए। अरिथमेटिकल मतलब होता है मैथमेटिकल, जैसे कि a plus b, a into b, two into five, इस तरह का। लॉजिकल मतलब होता है कि दो नंबर्स में कौन ग्रेटर है, कौन लेस देन है, या फिर इक्वल है दो नंबर्स। तो इस तरह के टास्क को कहते हैं लॉजिकल ऑपरेशंस। और मैथमेटिकल जितने भी टास्क हैं उन्हें हम लोग कहते हैं arithmetical operation. तो चाहे वो अरिथमेटिकल टास्क हो या लॉजिकल टास्क हो या ऑपरेशंस हो, उसको करने के लिए हमें कुछ स्पेशल सिंबल्स चाहिए होता है। उस सिंबल्स को हम लोग कहते हैं operators. अगर बात करते हैं इस Operand का, तो इस Operand को हम कहते हैं the value which are involved in the operation are termed as operands. मतलब इस पूरे एक्सप्रेशन में जो जो हमारे पास वेरिएबल्स हैं, या अगर इसके जगह हम कुछ वैल्यू भी रखते हैं जैसे कि टू है, तो इन वैल्यूज को ही हम कहते हैं Operands, यानी कि जिनके द्वारा पूरा ऑपरेशंस होने वाला है। जैसे कि a इंटू ए, तो a is the operator and this two a is operand. वैसे ही ये p भी एक Operand है, ये टू, ये b, ये सब एक Operand है। तो ये तो हम लोगों का इंट्रोडक्शन था कि ऑपरेटर या Operand या असाइनमेंट ऑपरेटर क्या होता है या उसका हम लोग यूज क्यों करते हैं। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले, अपने अगले टॉपिक में कि आखिर ऑपरेटर का कितना टाइप है हमारे पास। तो ऑपरेटर का बेसिकली तीन टाइप हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहला टाइप अगर बात करते हैं तो दैट इज arithmetical operator. नाम ही हमें सब कुछ बता रहा है कि इसमें जितने भी मैथमेटिकल टास्क को करने के लिए operators का रिक्वायरमेंट होगा, ये सारे ऑपरेटर इस arithmetical operator के कैटेगरी में आएंगे। The next one is the relational operator and the last is the logical operator in Java. तो इन तीन तरह के operators को हम लोग पढ़ने वाले हैं बारी बारी से। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला ऑपरेटर arithmetical operator. सबसे पहला ऑपरेटर हम लोगों के पास है arithmetical operator. तो जैसा कि अब मैंने आपको पहले ही बताया कि arithmetical operator basically mathematical task को करने में हमें हेल्प करता है। तो मैथमेटिकल टास्क मतलब plus, minus, multiplication, division, remainder finding, तो ये सारे होते हैं arithmetical operations. और उन मैथमेटिकल ऑपरेशंस को करने के लिए जिन operators का रिक्वायरमेंट होता है, जिन स्पेशल सिंबल्स का रिक्वायरमेंट होता है, उसे हम लोग कहते हैं arithmetical operator. देखें The operators which are used to perform arithmetical calculations, arithmetical calculation का मतलब होता है mathematical calculations in a program are known as arithmetical operators. Example के तौर पर अगर हम बात करें, कुछ हमारे पास बेसिक कैलकुलेशंस अगर हैं तो वो है addition, subtraction, multiplication, division and modulus. ये मॉड्यूलस क्या होता है? मॉड्यूलस एक स्पेशल ऑपरेटर का ही नाम है, arithmetical operator के ही एक ऑपरेटर का नाम है मॉड्यूलस, जिसका यूज करते हैं रिमाइंडर फाइंड करने के लिए। मैं इसके रिलेटेड बहुत सारे प्रोग्राम्स करूंगा आगे के वीडियोस में। तो जैसे कि एडिशन के लिए ऑपरेटर है हमारे पास प्लस का साइन, सब्ट्रैक्शन के लिए है दिस सब्ट्रैक्शन का साइन, माइनस का साइन। मल्टीप्लिकेशन में नॉर्मली हम लोग मैथ्स का अगर मल्टीप्लिकेशन का बात करते हैं तो मैथ्स में इस तरह के मल्टीप्लिकेशन का यूज़ किया जाता है, इस तरह का सिंबल का यूज़ किया जाता है। बट अगर बात करते हैं java में, तो java में इस तरह के सिंबल का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। यहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है स्टार मार्क का। स्टार मार्क का इस्तेमाल करते हैं हम लोग java के प्रोग्रामिंग के लिए। तो यहाँ देख पा रहे हैं ये स्टार मार्क जो है हमारे पास, ये बेसिकली मल्टीप्लिकेशन को रिप्रेजेंट करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। डिवीजन के लिए है ये स्लैश का sign, this is the symbol of division. और लास्ट में जो परसेंटेज का साइन दिख रहा है, ये परसेंटेज का साइन जो होता है ये एक्चुअली इसका नाम है रिमाइंडर। इसे हम लोग यूज करते हैं बेसिकली रिमाइंडर के लिए। इसका नाम है मॉड्यूलस, इसका नाम है मॉड्यूलस। इसका काम क्या है? रिमाइंडर को फाइंड करना। दो नंबर डिवाइड कर रहे हैं, डिवीजन के बाद जो रिमाइंडर होगा उसे कैलकुलेट करने के लिए java के ऑपरेटर के फैमिली में एक स्पेशल ऑपरेटर है जिसे हम लोग कहते हैं मॉड्यूलस। उसका सिंबल है ये परसेंटेज का साइन। ठीक है, तो यहां तक उम्मीद करूंगा कि आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। इस plus minus multiplication division and modulus जो भी हमारे पास operators प्रेजेंट हैं, इनमें से कुछ operators को हम एक छोटे से प्रोग्रामिंग के थ्रू देखने वाले हैं कि आखिर इनका यूज हम कैसे कर सकते हैं। देखें, एक सैंपल प्रोग्राम हमारे पास है जिसमें हम लोग क्या कर रहे हैं, a square plus two A B plus B square, ये एक मैथमेटिकल एक्सप्रेशन हमारे पास दिया हुआ है। इसे सॉल्व करके इसका जो रिजल्ट होगा वो हमें फाइंड करना है एक java के प्रोग्रामिंग के थ्रू। तो मैं आप, आपको आज इस सैंपल जो एक्सप्रेशंस दिए हुए हैं इसे सॉल्व करूंगा। पहले आपको विदाउट प्रोग्रामिंग के, विदाउट एग्जीक्यूशन के उसे मैं बताऊंगा, और उसके बाद उसी प्रोग्रामिंग को एग्जीक्यूट करके भी बताऊंगा ब्लूजे की मदद से। ठीक है, तो बने रहिए हमारे साथ। देखें, हमारे पास सपोज कर लें कि ए और बी का वैल्यू दिया हुआ है, ए का भी वैल्यू दिया हुआ है और बी का भी, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है इस, इस मैथमेटिकल एक्सप्रेशन को सॉल्व करने के लिए हमें ए और बी का वैल्यू चाहिए होगा। विदाउट ए और बी के वैल्यू का हम इसको सॉल्व नहीं कर सकते हैं। तो देखें, उसके लिए मैं जो प्रोग्रामिंग लिखने वाला हूँ, तो मैं आपको कुछ पिछली वीडियो के बातों को रिकॉल कर देना चाहूँ कि जावा में प्रोग्रामिंग कुछ भी लिखना होता है प्रोग्रामिंग में, तो सबसे पहले आपको उस प्रोग्रामिंग का क्लास डिक्लेयर करना पड़ता है। उसके लिए कैसे लिखते हैं हम लोग, सबसे पहले लिखना पड़ता है class. Class is a date, is a keyword, is it is a keyword. और उसके बगल में, उसके जस्ट बिसाइड, उसके जस्ट पास में लिखना पड़ता है उस क्लास का नाम। तो इस क्लास का नाम मैंने एक्सप्रेशंस दिया है। क्लास का नाम क्या है, एक्सप्रेशंस। इसके जगह आप कुछ भी दे सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है क्लास का नाम। और क्लास का नाम लिखने के बाद एक कर्ली ब्रैकेट देना पड़ता है। कर्ली ब्रैकेट क्या होता है, ये क्लास का बॉडी जो है, क्लास का अंदर में लिखने वाली सारी चीज़ें जो होंगी वो इसी कर्ली ब्रैकेट के अंदर रहता है। इसके बाद क्या होता है, इसके बाद होगा हमारा main method, public static void main, जहां पर जैसे जैसे लेटर्स का आ, आ, लिखा हुआ है कैपिटल में या स्मॉल में, वैसे ही आपको एज इट इज़ लिखना है। अगर पब्लिक का पी स्मॉल है तो आपको पब्लिक का पी स्मॉल ही लिखना पड़ेगा। अगर स्ट्रिंग का एस कैपिटल है तो स्ट्रिंग का एस कैपिटल ही लिखना पड़ेगा आपको। ऑलराइट, तो ये क्लास और ये मेन मेथड का डिक्लेरेशन सारे प्रोग्रामिंग में सेम रहेगा, बस चेंज होगा तो क्या होगा, आपका क्लास का नाम और इस क्लास के अंदर में जो भी आप प्रोग्रामिंग करोगे उस प्रोग्रामिंग का लॉजिक, ये दोनों डिफरेंट होगा। तो देखें, जैसे क्लास में हम लोग एक कर्ली ब्रेस दिए हैं, वैसे ही ठीक उसी तरीके से पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन यानी कि मेन मेथड का भी एक कर्ली ब्रेस स्टार्ट होगा यहाँ पर, और सारे जो लॉजिक्स होंगे ये इसी मेन मेथड के अंदर लिखा जाता है। तो सपोज कर लेते हैं कि हमारे पास दो वेरिएबल है, first one is A and the second one is B, और दोनों में कुछ वैल्यू असाइन कर दिए हैं हम, कुछ वैल्यू स्टोर कर दिए हैं। तो मैंने आपको वेरिएबल्स का वीडियो पढ़ाने के टाइम बताया था कि किसी भी वेरिएबल को सबसे पहले डिक्लेयर करना पड़ता है, और उसको डिक्लेयर करने का तरीका क्या है वो आप पिछले वीडियो में जा कर के देख सकते हो, इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। तो सबसे पहले आपको उस वेरिएबल को डिक्लेयर करना पड़ता है, उसके लिए लिखना पड़ता है आपको उसका डेटा टाइप, जैसे कि I N T is a data type and उसके बगल में वेरिएबल का नाम, फिर असाइनमेंट ऑपरेटर और उसके बाद उस डेटा को हम लोग उस वेरिएबल को असाइन करते हैं एक वैल्यू के साथ, एक डेटा के साथ। तो ए के अंदर में स्टोर कर दिया गया टेन और बी के अंदर में कोमा देकर के बी एक वेरिएबल, दूसरा वेरिएबल है जिसके अंदर में हमने फाइव स्टोर किया है। तो मेरे पास दो वेरिएबल था ए और बी, दोनों के अंदर मैंने टेन एंड फाइव स्टोर कर दिया और एक थर्ड नंबर का वेरिएबल लिया है m। इस m के अंदर में क्या होगा, इस m के अंदर में ये जो मेरे पास एक्सप्रेशन दिया हुआ है इसका रिजल्ट जो भी होगा, इसका जो सॉल्यूशन होगा, इसका जो वैल्यू होगा लास्ट में, वो स्टोर होगा इस m नाम के वेरिएबल के अंदर। इसीलिए मैंने m को डिक्लेयर किया है, इसको असाइन नहीं किया है। जैसे कि मैंने a और b को असाइन कर दिया है स्टैटिकली, इसके अंदर में मैंने ऑलरेडी टेन एंड फाइव स्टोर कर दिया है। इस तरह का असाइनमेंट को हम कहते हैं, इनिशियलाइजेशन हम लोग कहते हैं स्टैटिक इनिशियलाइजेशन, जहां हम लोग प्रोग्राम को रन करने के पहले ही वैल्यू को स्टोर कर देते हैं। इसके बारे में भी हमने ऑलरेडी वीडियो में डिस्कशन कर लिया है। तो m को मैंने वेरिएबल को डिक्लेयर किया है, इसको मैंने अब तक असाइन नहीं किया है। इसके अंदर वैल्यू स्टोर होगा इस प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन के बाद, यानी कि इसके अंदर में डायनामिकली वैल्यू स्टोर होगा। जब प्रोग्राम रन कर जाएगा, एग्जीक्यूट कर जाएगा, अपने आप वैल्यू स्टोर के अंदर स्टोर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं next. m is equal to, मैंने m के अंदर में ये सारा एक्सप्रेशन को लिख दिया। तो a स्क्वायर एक मैथमेटिकल टर्म है, लेकिन उसे जावा में लिखने के लिए a इंटू ए लिखना पड़ेगा। वैसे ही प्लस तो प्लस दे दिया मैंने, फिर टू है टू लिख दिया, फिर टू के बाद मैथ में क्या करते हैं हम लोग, मैथमेटिक्स में टू ए बी को two into A into B नहीं लिखते, लेकिन जावा में उसे two into A into B लिखना पड़ेगा। अगर आप सिंपली टू ए बी लिख देते हो तो जावा उसे समझ नहीं पाएगा। फिर प्लस का साइन है ऑलरेडी यहाँ पर, प्लस का साइन हमने दे दिया। फिर बी स्क्वायर है तो बी स्क्वायर के लिए बी इंटू बी आपको लिखना पड़ेगा। तो ये मैंने एम के अंदर में सारा स्टेटमेंट लिख दिया। जैसे ही इसे एग्जीक्यूट किया जाएगा वैसे ही सारा जो रिजल्ट होगा वो एम के अंदर स्टोर हो जाएगा। तो एम के अंदर में रिजल्ट स्टोर होने के बाद उसे तो देखना पड़ेगा ना कि इसके अंदर में कितना वैल्यू स्टोर हुआ है। तो उसे देखने के लिए हमें उसको प्रिंट करना पड़ेगा। तो प्रिंट करने के लिए हमारे पास system dot out dot print L N नाम का मेथड प्रेजेंट है, प्रिंट एल एन नाम का मेथड प्रेजेंट है, और हम पूरे इस कीवर्ड का इस्तेमाल करते हैं किसी भी डेटा को प्रिंट करने के लिए। तो देखिए इसके अंदर में हम लिखे हैं the value of expression is equal to, तो ये डबल कोट्स के अंदर लिखा हुआ डेटा है, इसका मतलब ये एक मैसेज है जो एज इट इज स्क्रीन पे प्रिंट हो जाएगा। और उसके बाद इस डबल कोट्स के बाहर में प्लस लिखे हैं और फिर उस वेरिएबल का नाम लिखे हैं जिसको हमको प्रिंट करना है।
तो ये तरीका मैंने ऑलरेडी डिस्कशन कर लिया है वीडियोस में, लास्ट वीडियोस में, कि किस तरह से किसी मैसेज के साथ एक वेरिएबल को प्रिंट किया जाता है। और इतना होने के बाद मेन का जो ब्रैकेट है वो क्लोज हो जाएगा और क्लास का जो ब्रैकेट है वो क्लोज हो जाएगा। और उसके बाद जब इसे एग्जीक्यूट करेंगे तो एग्जीक्यूशन के बाद का जो काम होगा उसे पहले हम लोग देख लेते हैं। तो उसे हम लोग कहते हैं ड्राई रन, मतलब जो कंप्यूटर एग्जीक्यूट करेगा यानी कि जावा जिसे एग्जीक्यूट करेगा बैकग्राउंड में, उसे हम यहाँ पर अपने सामने करके देखेंगे। इस तरह का एग्जीक्यूशन को हम लोग कहते हैं ड्राई रन। तो देखें सबसे पहले क्या होगा, ए और बी का जो वैल्यू है हम इस ए और इस बी के जगह पर पुट कर देंगे। तो ए का वैल्यू है टेन इंटू फिर है ए, फिर से टेन, फिर से प्लस टू, ए का वैल्यू टेन, बी का वैल्यू फाइव, बी का वैल्यू फाइव, फिर से बी का वैल्यू फाइव। मैंने सारे वेरिएबल्स के बदले में उनके डेटा को प्लेस कर दिया। अब आगे क्या होगा, देखिए टेन इंटू टेन हंड्रेड हो जाएगा, फिर plus five into two ten, ten into ten hundred, फिर प्लस है प्लस दे दिए, फाइव इंटू फाइव ट्वेंटी फाइव। जब सारे वैल्यू को ऐड कर देंगे तो मेरे पास प्रिंट होगा, आउटपुट में क्या प्रिंट हो जाएगा, टू टू फाइव, ये मेरा रिजल्ट होगा। इन सबको ऐड करने के बाद मेरा रिजल्ट आएगा टू टू फाइव। तो ये तो बैकग्राउंड एग्जीक्यूशन है, ये जो भी हम यहाँ पर देख रहे हैं ये सारी चीज़ें जो होंगी, ये सारी चीज़ें यहाँ से लेकर के यहाँ तक जो होगा ये बैकग्राउंड में होगा, ये हम देख नहीं पाएंगे। जब हम उसको प्रोग्रामिंग को ब्लूजे में रन करेंगे तो मैं इस चीज़ को देख नहीं पाऊंगा, यहाँ पर लिखा हुआ जितना भी डेटा है इसे मैं देख नहीं पाऊंगा। स्क्रीन पे क्या प्रिंट होगा, स्क्रीन पे प्रिंट होगा द वैल्यू ऑफ एक्सप्रेशन, यानी कि जो मैसेज हमारे पास यहाँ पर है, ये मैसेज जो लिखा हुआ मैसेज हमारे पास है द वैल्यू एक्सप्रेशन, ये total as it is screen पे प्रिंट हो जाएगा क्योंकि ये एक मैसेज है। और उसके बाद जो वेरिएबल है उस वेरिएबल के अंदर में जो वैल्यू स्टोर हुआ है, यानी कि इस एम के अंदर में 225 स्टोर हुआ है, तो वो 225 स्क्रीन पे प्रिंट हो जाएगा। तो चले इसे हम देख लेते हैं अपने ब्लूजे से रन करके कि आखिर ये किस तरह से एग्जीक्यूशन होगा इसका। ब्लूजे को ओपन करने के बाद सबसे पहले आपको इस तरह का इंटरफेस दिखेगा अपने सामने, जहां पर आपको न्यू क्लास का ऑप्शन रहेगा। आप न्यू क्लास को क्रिएट कर सकते हो, कैसे क्रिएट करते हैं, कैसे क्या करते हैं, सारी चीज़ों के बारे में डिस्क्रिप्शन ऑलरेडी मैंने एक वीडियो में दे रखा है। उस वीडियो को आप जाके playlist में चेक कर सकते हो, आपको वीडियो मिल जाएगा। तो उसके लिए how to start how to start BlueJ, ये आपका टॉपिक है, उसको आप देख सकते हैं, वीडियो playlist में दिया हुआ है। तो मैंने ऑलरेडी क्लास बना रखा है और उसे मैंने कोडिंग भी कर रखी है उसके अंदर। तो देखें कोडिंग मेरा कुछ इस तरह का होगा जैसे कि मैंने अपने स्लाइड्स में आपको दिखाया। तो इसे सबसे पहले लिखने के बाद करना होगा आपको कंपाइल। कंपाइल करने के बाद आपको इस जगह पर देखें class compiled no syntax error, यानी कि आपके पास कोई गलतियां इस प्रोग्रामिंग में नहीं है, इसीलिए नो सिंटैक्स एरर दिखा रहा है।
तो इसको करने के बाद इसे आपको कर लेना है क्लोज, और आपके पास जो क्लास बना हुआ है इसे करना है राइट क्लिक और इसके ऊपर में जो सेकंड नंबर ऑप्शन है उसे करना है क्लिक। उसके बाद आपका इस तरह का बॉक्स खुलेगा, यहाँ करना है ओके, और ओके करने के बाद ही आपको ये डेट जो रिजल्ट है स्क्रीन पे प्रिंट हो जाएगा, जैसा कि मैंने आपको स्लाइड्स में ड्राई रन करके दिखाया था कि आपको अल्टीमेटली रिजल्ट जो स्क्रीन पे प्रिंट होगा वो कुछ ऐसा होगा, द वैल्यू ऑफ एक्सप्रेशन, जो कि एक मैसेज था, यहाँ तक हमारा मैसेज था जो कि डबल क्वोट्स के अंदर में लिखा हुआ था, और ये मेरा वेरिएबल था जो प्लस साइन के बाद लिखा हुआ था, वेरिएबल के अंदर जो वैल्यू है वो यहाँ प्रिंट हो गया और मैसेज जो है वो एज इट इज़ प्रिंट हो गया। तो उम्मीद करूंगा कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको सारी चीज़ें समझ में भी आई होंगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, आपके लिए अगर ये वीडियो हेल्पफुल है तो लाइक शेयर भी करें, और अगर आप इस चैनल पे जुड़ चुके हैं पहले ही तो आपसे अगले वीडियो में एक नए टॉपिक और एक नई नॉलेज के साथ ज़रूर मुलाकात होगी। तब तक के लिए take care and good bye.